Hello friends, welcome to yummy tummy kitchen. रोज़ रोज़ की सब्जियां खाकर बोर हो चुके हैं तो आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी चटपटी प्रोटीन पैक्ड चना आलू की सब्ज़ी, जिसे आप रोटी, चावल, पूरी, पराठा किसी के साथ भी खा सकते हैं। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अच्छी लगे तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। चने को हमने रात भर भिगो दिया या 7 से 8 घंटा भिगो ले। अब इसे हमें बॉईल करना है तो इसमें हम डालेंगे 1 टीस्पून नमक, हाफ टी स्पून हल्दी डालकर इसे हम 4 सीटी लगा देंगे। चाहे तो आप इसमें साथ में भी आलू डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे जब 4 सीटी होगी तो एक आलू को बीच से हाफ करके इसे 2 सीटी और लगा देंगे। अब यहाँ पर एक कढ़ाई लेंगे, इसमें तेल गर्म करेंगे, 1 टीस्पून ज़ीरा डालेंगे, 1/4 टीस्पून हींग डालेंगे, 1 चॉप्ड किए हुए प्याज, 1 तेज़पत्ता, 2 स्लिट की हुई हरी मिर्च डालेंगे और सभी को अच्छे से सौटे करेंगे। प्याज हमें बस गोल्डन सी ब्राउन करना है, ज़्यादा भी नहीं करना है। अब हम इसमें डालेंगे 1 चॉप्ड की हुई टमाटर, 1 टीस्पून अदरक की पेस्ट, 1 टीस्पून लहसुन की पेस्ट। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि मसाला ना चिपके। 1 टीस्पून डालेंगे नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर और 1.5 टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, 1/4 टीस्पून गरम मसाला पाउडर। सारे मसाले को अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि मसाला ना चिपके इसमें, और इस तरीके से मसाले को हम भूनते जाएंगे। लिंक इंग्रेडिएंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। तो मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चना और उबले हुए आलू डाल देंगे। थोड़ा सा इसे हम क्रश कर लेंगे। पोटैटो मैशर जो होती है उससे हम थोड़ा सा इसे क्रश कर लेंगे चना और आलू को। इससे क्या होगा कि ग्रेवी जो है वो रिच बनेगी, थोड़ी थिक बनेगी। अब इसमें चटपटा सा टेस्ट लाने के लिए half teaspoon chaat masala powder, half teaspoon sabzi masala powder, half teaspoon अमचूर पाउडर और थोड़ी सी पिंच कसूरी मेथी डालेंगे। अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब हमें जितनी थिकनेस चाहिए ग्रेवी की उतनी हम पानी डालेंगे इसमें और ढककर एक उबाल आने देंगे।
अब हम इसमें डालेंगे कटी हुई धनिया पत्ती, हरी मिर्च। हरी मिर्च का तीखापन बहुत अच्छा होता है। तो बनकर तैयार है हमारी बहुत ही टेस्टी सी चना आलू की सब्ज़ी। पूड़ी के साथ तो बहुत ही मस्त लगती है, बहुत टेस्टी लगती है। बट आप किसी के साथ भी खा सकते हैं, प्लेन चपाती के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं, पराठा के साथ खा सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। Thank you for watching.